नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, एक खबर आ रही है कि भारत को जो S-400 की डिलीवरी होनी थी रूस से, उसकी अब डिलीवरी नहीं हो पाएगी। ऐसी खबरें चलाई जा रही हैं चीनी मीडिया के द्वारा और अमेरिका में पश्चिमी और अन्य पश्चिमी देशों की मीडिया के द्वारा। आइए इसमें कितनी सच्चाई है और क्या ये पूरी खबर है, आइए विस्तार से बताता हूँ। दोस्तों, दरअसल बात यह है कि भारत ने 2018 में रूस से एक एग्रीमेंट किया था कि हमें एक एयर डिफेंस सिस्टम चाहिए S-400। उसके लिए भारत ने एक एग्रीमेंट में 5.4 अरब डॉलर का एक एग्रीमेंट किया। तो उसके अकॉर्डिंग रूस ने हमें डिफेंस, एयर डिफेंस सिस्टम की सप्लाई भी स्टार्ट कर दी बनाने के साथ ही साथ। तो वो कई बैचेस में होनी थी, तो उसने स-, अ, तीन बैचेस में उसकी डिलीवरी कर दी, लेकिन जो लास्ट बैच है उसकी डिलीवरी अब अभी नहीं हो पा रही है। तो इसको लेकर के पश्चिमी मीडिया और चीनी मीडिया ने एक प्रोपेगेंडा भारत के खिलाफ बनाना शुरू कर दिया ताकि भारत और रूस के रिश्तों में कुछ खटास आ जाए, कुछ दूरियाँ आ जाए। तो लेकिन ऐसा नहीं होता है दोस्तों। हुआ क्या कि रूस, अ, अमेरिका और चीन की मीडिया ने ये कहना शुरू कर दिया कि भारत को अब रूस, अ, इनकी S-400 की डिलीवरी नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि रूस के ऊपर प्रतिबंध लगे हैं। तो S-400 को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है उसको रूस को उस रॉ मटेरियल की प्राप्ति नहीं हो पा रही है प्रतिबंध के कारण। कोई देश उसे रॉ मटेरियल की सप्लाई कर नहीं रहा है। लेकिन दोस्तों, इसमें कुछ, कुछ भी सच्चाई नहीं है। दरअसल जो S-400 को बनाने वाली कंपनी है उसके सीईओ खुद आए और उन्होंने एक बयान जारी किया। बयान में उन्होंने ये बोला कि जो भारत को S-400 की डिलीवरी करनी है वो हम टाइम से कर देंगे और उसमें कोई भी देरी नहीं होगी। और साथ ही साथ भारत ने भी इस चीज़ को बड़ा सकारात्मक लिया है जैसा उनका, अ, बयान आया है। अब बता दें कि S-400 भारत के लिए कितना ज़रूरी है। दोस्तों, आपको बताऊँ कि S-400 दुनिया में सिर्फ चार देश यूज करते हैं। एक तो रूस, वो खुद उसका बनाने वाली, बनाने वाला देश है, दूसरा चीन, तीसरा तुर्की और चौथा भारत है। दोस्तों, इसके बारे में ये बोला जाता है कि S-400 जहाँ पर भी तैनात होता है उस, उस साइड पे कहीं से भी कोई किसी भी तरह का खतरा आपको नहीं महसूस होने देगा। ये, ये बड़े से बड़े हथियार को हवा में ही मार देगा, कैसा भी हथियार हो। ये इतना शक्तिशाली है, दुनिया में सबसे अच्छा एयर डिफेंस सिस्टम माना जाता है। तो अभी जो भारत के पास एयर डिफेंस सिस्टम है उसको भारत ने चीनी, चीनी सीमा पर तैनात कर रखा है। अब हमें एक साइड पे पाकिस्तान के लिए भी ये लगा कर रखना है, तो वो जो अंतिम डिलीवरी आएगी वो पाकिस्तान बॉर्डर पे हमें लगानी होगी, जिसको लगा देने के बाद हमारी एयरफोर्स को बहुत ही ज़्यादा ताकत मिल जाएगी और हम काफ़ी हद तक अपने आप को सेफ महसूस करेंगे, क्योंकि हम दो तरफ से अपने दुश्मनों से घिरे हुए हैं, एक चीन और दूसरा पाकिस्तान। पश्चिमी देश चाहते हैं कि भारत रूस से कम से कम हथियार खरीदे और बल्कि ना खरीदे, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। अभी भी हम सबसे ज़्यादा हथियार रूस से ही खरीदते हैं। नंबर वन सप्लायर रूस ही है। पहले हम ये खरीदते थे 62 परसेंट, अब हम रूस से खरीदते हैं अपनी ज़रूरत का 45 परसेंट। ये कमी इसलिए आई है खरीदने में क्योंकि अब भारत मेक इन इंडिया के तहत खुद भी बनाता है, रूस के हेल्प से बनाता है, कुछ ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी के थ्रू कराता है किसी दूसरे कंट्री से। साथ ही साथ अब भारत एक कंपनी, एक देश पर निर्भर नहीं रहता है, साथ ही साथ वो फ्रांस, अमेरिका और इसराइल से भी डिफेंस का पैक्ट कर रखा है, उनसे भी खरीदता है। तो ये तो एक अच्छी बात है कि किसी एक कंट्री पे भरोसे पूरी तरह से नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी हम अभी भी सबसे ज़्यादा परचेजिंग हम रूस से ही करते हैं दोस्तों। दोस्तों ये रही अभी तक की न्यूज़। आगे इस पर कोई और भी अपडेट आता है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आ जाऊंगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।